Rumali roti तो सभी को बहुत पसंद होती है, लेकिन घर में बनाना थोड़ा मुश्किल लगता है। आज आप ये वीडियो पूरी देखिए बिना स्किप किए, आप इजीली इसे घर में बना लेंगे। और ये दो रोटी एक साथ बनती है तो फटाफट से सारी रोटियां बन भी जाती हैं। और इसे आज हम बिल्कुल नए तरीके से सर्व करेंगे। Hello friends, welcome back to my channel BeVegwithGeet. Rumali roti बनाने के लिए चलते हैं मेरी किचन में, लेकिन सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटे का बटन दबाना ना भूलें। वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। सबसे पहले लेंगे बोल में हम दो कप मैदा और आधा कप आटा। आप चाहें तो आधा मैदा और आधा आटा भी ले सकते हैं। आधा चम्मच डालेंगे नमक और दो चम्मच डालेंगे हम इसमें ऑयल। और फिर हाथ से हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि ऑयल, नमक, आटा और मैदा अच्छे से मिक्स हो जाए। फिर हम लेंगे दूध और थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के हम इसका एक डो रेडी करेंगे। दूध हमें रूम टेम्परेचर पर ही लेना है, ना तो ज़्यादा गर्म लेना है और ना ही ज़्यादा ठंडा लेना है। इसका सॉफ्ट सा एक डो रेडी कर देना है। उसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल लगा के हम इसे ढक करके आधे घंटे के लिए रख देंगे ताकि ये डो अच्छे से सेट हो जाए। आधे घंटे बाद देखते हैं डो हमारा सेट हो गया है। हम ये सेलोफेन उतार देंगे। आप चाहें तो कपड़े से भी कवर कर सकते हैं या प्लेट से भी कवर कर सकते हैं। थोड़ा सा हाथ में ऑयल लगा के हम इसकी अच्छे से एक्सरसाइज करेंगे, यानी कि अच्छे से इसको हम सेट कर लेंगे, चिकना कर लेंगे इस तरीके से, मुक्के मार मार के अच्छे से फैला फैला के डो को, ताकि ये डो एकदम सॉफ्ट हो जाए। फिर हम इसकी बहुत छोटी छोटी लोइयाँ तोड़ेंगे। ये देखिए इस तरीके से, जैसे नींबू होता है उतनी छोटी छोटी लोइयाँ हम तोड़ लेंगे और इसे हम ढक कर रख देंगे ताकि ये आटा सूखे ना। हमें चाहिए सूखा मैदा और ऑयल इसको बेलने के लिए। अब हम एक लोई लेंगे, उसे सूखे मैदे में डिप करेंगे और इसकी एक रोटी बनाएंगे। बहुत बड़ी रोटी नहीं बनानी है हमें, छोटी-छोटी रोटी ही बनानी है। ये देखिए इसे हम अलग साइड में रख देते हैं। फिर एक और लोई लेंगे, उसकी भी इतने ही साइज़ की रोटी हम इस तरीके से रेडी करेंगे। सूखे मैदे में डिप करेंगे और इसको बेलेंगे। उतने ही साइज़ की रोटी बनानी है जितनी हमने पहले एक रोटी रेडी की है। ये रही, देखिए हमारे पास दो रोटी रेडी हो गई हैं। अब हम एक रोटी पर लगाएंगे एक चम्मच ऑयल, उसे अच्छे से फैला देंगे और लगाएंगे सूखा मैदा इसके ऊपर। हमें इसे अच्छे से फैलाना है ताकि कोई भी पार्ट बिना ऑयल के ना रह जाए। और ये जो दूसरी रोटी हमने बेली है इसके ऊपर हम इसे सेट करेंगे, सूखा मैदा लगाएंगे दोनों तरफ और इसे अब हल्के हल्के हाथ से हम बेल लेंगे। जितना पतला हम कर सकते हैं इसे हम बेल लेंगे। सिंगल रोटी को हम इतना पतला नहीं बेल सकते, इसलिए हमने रोटी को डबल कर लिया है। अब एक tawa अच्छे से गर्म कर लेंगे और फ्लेम को कर देंगे हम लो। उसके बाद हम ये रोटी इस पर डालेंगे। जब हल्के हल्के बबल्स आने लगे तब हम इसे पलट देंगे। अलट पलट के हम इसे हल्का हल्का ही सेकेंगे। ये देखिए इस तरीके से।
जब ये सिक जाएगी तो अपने आप ही अलग होनी स्टार्ट हो जाएगी। हम इसे हल्के से हाथ से अलग कर लेंगे और फिर अलट पलट के दोबारा इसको सेक लेंगे। इस तरीके से हमारी दो रोटियां एक साथ बन जाएंगी। त्योहारों पर हम सब्जियां अच्छी अच्छी बनाते हैं, डिफरेंट टाइप की राइस बनाते हैं। इस बार हम रोटी भी कुछ अलग बनाते हैं। ये देखिए कितनी अच्छी बनी है, एकदम पतली और एकदम सॉफ्ट। आप इसे मोड़ के भी देख सकते हैं। ये देखिए कितनी सॉफ्ट है एकदम। rumali roti सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। आप इसे दाल मखनी, शाही पनीर, पनीर बटर मसाला, पनीर टिक्का जिसके साथ चाहें इसे सर्व कर सकते हैं। ये देखिए कितनी सॉफ्ट बनी है। दस मिनट बाद भी ये उतनी ही सॉफ्ट है। मैं इसे आपको तोड़ के दिखाती हूँ, ये कितनी पतली बनी है और एकदम सॉफ्ट बनी है। आप इसके रोल भी बना सकते हैं और इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन मैंने आज बिल्कुल डिफरेंट तरीके से सर्व किया है। पहले मैंने एक प्लेट के बीच में बोल रख लिया और बोल में डाल दी दाल मखनी, उसके ऊपर डाल दिया है बटर। rumali roti को मैंने काट लिया है आज स्ट्रिप्स में और उसके आगे लगा दिया है प्याज ताकि ये गिरे ना। इसे हम इसमें डिप करके आज खाएंगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटे का बटन दबाना ना भूलें। बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।